दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning YouTube channel पर। आज का ये वीडियो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है यूपी टीजीटी और पीजीटी के छात्रों के लिए, lt grade के छात्रों के लिए, साथ ही अन्य शिक्षक भर्ती के भी छात्रों के लिए, जिसमें हम नए आयोग को लेकर के, परीक्षा को लेकर के एवं नई भर्तियों को लेकर के भी बात करने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले लाइक कर सकते हैं, जो छात्र चैनल पर नए हुए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं BIHAR D.EL.ED ENTRANCE EXAM 2023 के लिए बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। ये बुक 18 जनवरी 2023 को जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था उसी के अकॉर्डिंग न्यू पैटर्न के हिसाब से डिजाइन की गई है, जिसमें आपको पूरा सिलेबस, साथ ही दो साल पेपर और 3000 से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आंसर की, साथ ही डिटेल सॉल्यूशन के साथ देखने को मिलेंगे। और इसीलिए ये बुक अपने आप में सबसे अलग और बेस्ट होने वाली है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और ये बुक आपको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही प्रकार से मिल जाएगी। ऑनलाइन परचेस करने के लिए लिंक आपको वीडियो के DESCRIPTION बॉक्स में मिल जाएगा। और इसके साथ BIHAR D.EL.ED ENTRANCE EXAM का इनके प्रैक्टिस सेट भी आता है, जिसे पढ़ करके आप अपनी तैयारी और इंप्रूव कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे आज के समाचार पत्रों के माध्यम से उठाए गए एक अहम मुद्दे के बारे में, और उसके बाद इससे भी महत्वपूर्ण सूचना को कवर करने वाले हैं जो टीजीटी पीजीटी हो या फिर एलटी हो या फिर अन्य शिक्षक भर्ती भी कोई हो, उसके लिए भी इंपॉर्टेंट रहने वाला है और वो आपका की पॉइंट भी साबित हो सकता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करने वाले हैं आज आ, इस आ, जो है आर्टिकल को लेकर के, जिसमें आपको देखने को मिलेगा कि ये कहा जा रहा है कि 4-5 साल से कोई भी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आया नहीं, चाहे वो राजकीय हो या फिर प्राथमिक हो। lt grade को लेकर के भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि 2018 में तो एलटी का विज्ञापन आया हुआ था मार्च में, और उसके बाद लगभग 4 साल से ऊपर हो चुके हैं, लेकिन अभी तक इसका जो, आ, जो है नोटिफिकेशन है ये दोबारा से जारी नहीं हुआ है। और इस अंतराल में साढ़े सात आठ लाख के आसपास बीएड धारक नए भी हो चुके हैं। वहीं यहां पर नए आयोग को लेकर के भी चीजें उठाई गई हैं। अब आप लोगों में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि क्यों इन्हें रोज छापा जाता है, तो मैं एक चीज बता दूं कि अगर इन विषयों पर बातें नहीं होंगी तो जो कार्य 2 साल में या फिर साल भर में होना होगा वो सरकार के माध्यम से 10-10 साल में भी पूरा होता है कई बार। तो अगर इस प्रकार की चीजें उठाई जाती हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, और अगर इस पर जो है वीडियो के माध्यम से भी चीजें और अधिक उठाई जाती हैं तो आप इसका सपोर्ट भी किया करें। अब देखिए यहाँ पर जो है शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन को लेकर के भी जानकारी दी गई है कि यहाँ पर नए आयोग का जो गठन है ये तो प्रस्तावित है, अभी तक गठन हो नहीं सका, और जिसके चलते यहाँ पर जो शिक्षक की भर्तियां हैं ये अभी भी फंसी हुई हैं। ये टीजीटी पीजीटी हो गया, इसके अलावा Assistant professor हो गया, इन्हीं दोनों भर्तियों को लेकर के कहा गया है, क्योंकि यही इस समय जो है दो भर्ती हैं जो कि आप कह सकते हैं कि जो है प्रक्रियाधीन होते हुए भी यहाँ पर पूरी तरीके से रुकी हुई हैं। और दोनों ही आयोग के लगभग यहाँ पर जो अध्यक्ष हैं ये रिटायर होने वाले हैं। यहाँ पर उच्चतर के तो जो है रिटायर भी हो गए हैं। अब देखिए एक महत्वपूर्ण यहाँ पर जानकारी दी गई है Assistant professor की भर्ती को लेकर के, लेकिन ये महत्वपूर्ण टीजीटी पीजीटी के लिए भी है। कैसे महत्वपूर्ण है तो देखिए आज एक बैठक होने वाली है शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय जी की, और इस पर यह फैसला लिया जाएगा कि अगर नए आयोग के गठन में लंबा समय लगेगा तो फिर यहाँ पर जो यहाँ पर जो है Assistant professor की भर्ती है ये उच्चतर से ही किसी प्रकार कंप्लीट करवा ली जाए। तो अगर आप जो है ये समझिए कि अगर जो है उच्चतर के जब अध्यक्ष रिटायर हो चुके हैं, सदस्य भी ज़्यादातर गायब हैं, तो अगर यहाँ पर Assistant professor की भर्ती भी जो है पुराने आयोग से हो सकती है तो फिर टीजीटी और पीजीटी की भर्ती चयन बोर्ड से क्यों नहीं हो सकती है? ये एक यहाँ पर अहम सवाल उठेगा। और अगर आज इसको लेकर के कोई फैसला नहीं होता है तो फिर यहाँ पर जो सारी की सारी भर्तियां हैं ये नए आयोग से होंगी और ऐसे में ये भी अनुमान लगाया जा सकता है कि नए आयोग का गठन भी समय से हो सकता है। तो आज जो है कुछ ना कुछ आपको महत्वपूर्ण चीजें देखने को मिल सकती हैं। Thank you so much.